Good morning guys, आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं मानव नेत्र यानी human eyes के बारे में। सो गाइस, हम लोग जानते ही हैं कि मानव नेत्र जो कि एक ह्यूमन या फिर कोई भी लिविंग लाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल अदा करता है। क्यों? क्योंकि विदाउट आइज़ हम लोग किसी भी चीज़ को नहीं देख सकते हैं। ठीक है, तो आइज़ का रहना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। चलिए तो आइज़ के बारे में जान लेते हैं। जैसे कि फिगर में, पिक्चर में दिख ही रहा होगा क्या कि आइस में कौन सा लेंस होते हैं, उत्तल लेंस होता है। ठीक है, और ये इसका क्या है, आइरिस है। ठीक है, ये इसका क्या है, आइरिस है, जो कि आइरिस क्या करता है, लाइट को कंट्रोल करता है। आइरिस लाइट को कंट्रोल करता है। ठीक है, आगे पढ़ेंगे इसके बारे में। चलिए, इस पट्टी को क्या बोला जाता है, तो कॉर्निया बोला जाता है। और जब कभी भी हॉस्पिटल में आइस ट्रांसप्लांट होता है, उसमें पूरा आइस को ही नहीं ट्रांसप्लांट किया जाता, उसमें कॉर्निया को सिर्फ ट्रांसप्लांट किया जाता है। ठीक है, ये क्या है, तो सिलियरी बॉडी है। सिलियरी बॉडी के ही कमज़ोर होने के कारण क्या होता है कि आइस में दोष आता है, जैसे कि दृष्टि दोष हो गया, दूर दृष्टि दोष हो गया, जरा दृष्टि दोष हो गया। ठीक है, और लेंस के छोटा और बड़ा होने के कारण। क्लियर। चलिए, इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है कच्छाव यानी कि द्रव बोला जाता है। ठीक है, ये हो गया जो कि येलो कलर का, ये आपका रेटिना हो गया, और यहीं पर इमेज बनता है। एक्चुअल में रेटिना में ही क्या होता है कि सेल जो कि कॉन सेल और रॉड सेल। चलिए तो जान लेते हैं कॉन सेल और रॉड सेल क्या होता है। तो कॉन सेल क्या करता है, हम लोग को रंगीन इमेज को दिखाता है। ठीक है, और रॉड सेल क्या करता है, ब्लैक एंड वाइट इमेज को दिखाता है। राइट, एनिमल में रॉड सेल की संख्या ज़्यादा होता है, इसीलिए एनिमल को हमेशा ब्लैक एंड वाइट ही वस्तुओं को दिखाई देता है। ठीक है, लेकिन अगर बात किया जाए ह्यूमन, तो उसमें रॉड सेल और कॉन सेल दोनों होता है, इसीलिए वह ब्लैक एंड वाइट और रंगीन दोनों वस्तुएं देख पाते हैं। ठीक है, ह्यूमन जो है वो ब्लैक एंड वाइट और रंगीन दोनों वस्तुएं देख पाते हैं। जबकि अगर बात करें एनिमल का, तो एनिमल में रॉड सेल की संख्या ज़्यादा होता है। ठीक है ना, इसीलिए उसमें सिर्फ ब्लैक एंड वाइट ही दिखाई देता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। चलिए गाइस, इस पिक्चर में दिख रहा होगा क्या, प्यूपल, यानी कि क्या, प्यूपल को प्यूपल ही बोला जाता है। और प्यूपल के बीच में जो ये छिद्र है इसको क्या बोला जाता है, आइरिस बोला जाता है। ठीक है, इसका वर्क क्या है, तो ये क्या करता है कि लाइट को कंट्रोल करता है। जैसे कि बाय चांस अगर कोई व्यक्ति घर से बाहर की ओर जाता है तो बाहर में क्या होता है, सनलाइट बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि प्रकाश वहाँ पे बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है ना। उस सिचुएशन में क्या करता है, देखिए आइस को उतना ही लाइट की ज़रूरत पड़ता है जितना कि वह किसी वस्तु को विजिबल कर सके या फिर करा सके, राइट। तो इसके लिए कंट्रोल कौन करता है, तो यही प्यूपल कंट्रोल करता है। जब देख रहा है कि लाइट बहुत ज़्यादा हो जाए तो क्या करता है, प्यूपल अपने आप को श्रिंक कर लेता है, सिकुड़ लेता है, ताकि उसमें उतना ही लाइट पर प्रकाश जो है उतना ही प्रकाश पार हो जाए जितना कि उसे ज़रूरत है, ठीक है ना। और वही अगर बात किया जाए कि घर के अंदर कोई व्यक्ति अगर जाता है और उस घर में अगर लाइट बहुत कम हो, ठीक है ना, डिम लाइट हो, तो उस सिचुएशन में क्या होता है, उस सिचुएशन में वहाँ पर प्यूपल की संख्या जो होता है, प्यूपल का जो आकार होता है वो बड़ा हो जाता है, ठीक है। प्यूपल का जो आकार होता है वो बड़ा हो जाता है ताकि लाइट उससे पार हो सके और किसी भी वस्तु को विजिबल करा सके, राइट। तो ये प्यूपल का बड़ा और छोटा जो होता है वो कंट्रोल करता है ताकि लाइट जो है वो सही तरीक़ा से लेंस तक पहुंचे, ठीक है ना, और उसका इमेज रेटिना पे पहुंचे, राइट। चलिए एक फैक्ट बताना भूल गए, जैसे कि जो आइस होता है, ठीक है, जो आइस होता है तो आइस में जो पिक्चर जो बनता है वो हमेशा उल्टा बनता है, ठीक है ना। पिक्चर जो बनता है वो हमेशा उल्टा बनता है और ब्रेन जो है उसी को ऑप्टिकल नर्व के जरिए ब्रेन तक जाता है ये इमेज, राइट। और ब्रेन जो है इस इमेज को सीधा करके और हम लोग को समझाता है, क्लियर। तो आइस जो है वो किसी भी वस्तु को उल्टा उल्टा देखता है, क्लियर है। चलिए लेंस क्या करता है, लेंस जो है वो मोड़ने का काम करता है, ठीक है। जैसे कि जो प्रकाश आया, जो प्रकाश जो आया वो लेंस क्या करता है, इसको सिकोड़ने का काम करता है और रेटिना में उसको इमेज को बनाने का कोशिश करता है, ठीक है ना। रेटिना में इमेज को बनाने का कोशिश करता है, क्लियर है। रेटिना में इमेज को बनाने का कोशिश करता है और जब यही रेटिना में इमेज नहीं बनता है तो ही जाकर के क्या होता है कि दूर दृष्टि दोष और जरा दृष्टि दोष। तो ये भी क्लियर कर लेते हैं। जैसे कि क्या बोले, दृष्टि दोष, अगर जरा दृष्टि दोष अगर बोला जाए या फिर निकट दृष्टि दोष बोला जाए तो इसमें क्या होता है कि निकट की वस्तु, निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तु, निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि निकट के वस्तु सही तरीका से दिखाई देता है लेकिन दूर के वस्तु सही तरीका से दिखाई नहीं देता है, ठीक है। निकट के वस्तु सही तरीका से दिखाई देता है बट दूर के वस्तु सही तरीका से दिखाई नहीं देता है। इस सिचुएशन में क्या होता है कि जो लाइट आता है वो रेटिना से आगे ही उसका इमेज बन जाता है। निकट दृष्टि दोष में रेटिना से आगे ही क्या होता है, इमेज बन जाता है, ठीक है। और जब कभी भी रेटिना से आगे या फिर रेटिना से पीछे इमेज बने तो क्या होगा कि उस वस्तु को कोई भी चीज़ दिखाई नहीं देगा। जब तक कि इमेज रेटिना पे ना बने उस वस्तु को इमेज, उस व्यक्ति को कोई भी वस्तु विजिबल नहीं होगा, ठीक है। तो इसी को विजिट कराने के लिए क्या किया जाता है कि इसमें अवतल लेंस का यूज किया जाता है। निकट दृष्टि दोष को सॉल्व करने के लिए अवतल लेंस का यूज किया जाता है, ठीक है ना। अवतल लेंस क्या करता है, अभिसारित करता है और फैला करके वापस वो क्या करता है कि रेटिना में इमेज को बनवाता है, ठीक है, ताकि उस वस्तु को सही तरीका से, उस व्यक्ति को सही तरीका से कोई भी वस्तु विजिबल हो सके, राइट। चलिए अब बात कर लेते हैं दूरदृष्टि दोष। तो दूरदृष्टि दोष में क्या होता है कि दूर की वस्तु दिखाई देता है। दूरदृष्टि दोष में दूर की वस्तु दिखाई देता है बट निकट का वस्तु दिखाई नहीं देता है, क्लियर। तो इस सिचुएशन में क्या किया जाता है कि उस सिचुएशन में विजिट करवाने के लिए उसमें उत्तल लेंस का यूज किया जाता है। उत्तल लेंस क्या करता है कि प्रकाश को मोड़ने का काम करता है, राइट, प्रकाश को मोड़ने का काम करता है, ठीक है। जब वस्तु का इमेज रेटिना से परे होता है, ठीक है ना, तो वो क्या करता है, उत्तल लेंस क्या करता है कि उस प्रकाश को मोड़ने का काम करता है। और जब वो मोड़ता है तो फिर वापस वो क्या कहाँ पे बनता है, जब मोड़ता है तो वापस उसका लेंथ छोटा हो जाता है। लेंथ जब छोटा होगा तो वापस वो रेटिना में बनेगा उसका इमेज, ठीक है ना। तो इसीलिए दूरदृष्टि दोष को सॉल्व करने के लिए उत्तल लेंस का यूज किया जाता है, राइट। चलिए अब जरा दृष्टि दोष क्या होता है, तो जरा दृष्टि दोष में ना ही वस्तु, ना ही उस व्यक्ति को दूर की वस्तु दिखाई देता है, ठीक है, और ना ही उस वस्तु को निकट का वस्तु दिखाई देता है, ठीक है ना। उस सिचुएशन में क्या होता है कि बायफोकल लेंस यूज किया जाता है, ठीक है ना। बायफोकल लेंस यूज किया जाता है मतलब कि एक ही चश्मा में दो लेंस होता है उसमें, ठीक है ना। एक ही चश्मा में क्या होता है, दो लेंस यूज किया जाता है ताकि वो सही तरीका से देख सके। जब दूर की वस्तु को देखना हो तो उत्तल लेंस का यूज, और जब निकट के वस्तु को देखना हो तो अवतल लेंस का यूज करें, राइट। चलिए एक है जैसे कि रात्रिचर, रात्रिचर जो कि बोल सकते हैं नाइट ब्लाइंडनेस, राइट। ये क्या होता है कि रात में उसे दिखाई नहीं देता है, ठीक है ना, रात के टाइम पर दिखाई नहीं देता है, ठीक है। उसको क्या बोला जाता है, ऐसा दोष जो कि दिन में तो दिखाई देता है बट रात के टाइम पर उसे दिखाई नहीं देता है, ठीक है, उसको क्या बोला जाता है, night blindness, right, night blindness. तो उसको दूर कर, वो कैसे होता है एक्चुअल में, तो वो एक्चुअल में सिलियरी मसल के कारण होता है, ठीक है ना। जब एक्चुअल में किसी भी ह्यूमन जो कि बुढ़ापा स्टेज में आता है तो उसका सिलियरी बॉडी जो होता है वो क्या होता है, कमज़ोर हो जाता है, जिसके कारण लेंस का जो लचक होता है वो बढ़ जाता है। और जब लेंस का लचक बढ़ जाता है तो उसको क्या होता है, उसे नाइट ब्लाइंडनेस या फिर जरा दृष्टि दोष, इस सब चीज़ का क्या है, बीमारी उत्पन्न होने लगता है, ठीक है ना। तो इस सब चीज़ को दूर करने के लिए क्या किया जाता है कि लेंस या फिर उत्तल लेंस या फिर अवतल लेंस या फिर जो बेलनाकार लेंस है, इस सब चीज़ का यूज किया जाता है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं इसके कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में।
चलिए गाइस, पहला क्वेश्चन क्या है, जैसे कि मानव नेत्र द्वारा किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है, कॉर्निया पर, आइरिस पर, पुतली पर या फिर रेटिना पर। तो अभी बात की कहाँ बनता है, रेटिना पर इमेज बनता है, ठीक है। और जब दोष होता है जैसे कि जरा दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, तो इसमें अवतल या उत्तल लेंस का यूज करके रेटिना में इमेज को बनवाता है ताकि उस व्यक्ति को सही तरीका से कोई भी प्रतिबिंब, कोई भी इमेज जो है वो दिख सके, कोई किसी भी वस्तु जो है वो दिख सके, ठीक है। चलिए next question, question number 2। Question number 2 क्या है कि नेत्र लेंस होता है, नेत्र लेंस होता है, क्या होता है, अभिसारी, अपसारी, ठीक है, अपसारी या अभिसारी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो नेत्र में कौन सा लेंस होता है, नेत्र में उत्तल लेंस होता है, ठीक है ना। और उत्तल लेंस का दूसरा नाम क्या है, अभिसारी। क्यों? क्योंकि उत्तल लेंस जो है वो किसी भी लेंस को, किसी भी प्रकाश को अभिसारित यानी कि मोड़ने का काम करता है, एक जगह स्टोर करने का काम करता है, ठीक है ना। लेकिन वही अगर बात किया जाए अवतल लेंस, तो अवतल लेंस क्या करता है, किसी भी वस्तु को डिफ्रैक्ट यानी कि फैलाने का काम करता है, ठीक है, अपसारित करने का काम करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 क्या है, तो दूरदृष्टि दोष के कारण प्रतिबिंब बनता है रेटिना पर, रेटिना के पीछे, रेटिना के आगे या फिर कहीं नहीं। तो अभी इसको भी डिस्कस कर लिए थे कि दूरदृष्टि दोष में क्या होता है कि जो प्रतिबिंब बनता है वो रेटिना के पीछे बनता है, ठीक है ना। जो रेटिना होता है उसका पीछे बनता है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 क्या है कि स्वस्थ आँख के लिए दृष्टि, स्पष्ट दृष्टि का न्यूनतम दूरी होता है, यानी कि जो हमारे सामने, आँखों के सामने कम से कम कितनी लेंथ होनी चाहिए ताकि हम उस वस्तु को सही तरीक़ा से विजिबल कर सके। तो 25 डिग्री सेल्सियस, ठीक है ना, सेंटीमीटर, 25 डिग्री सेंटीमीटर से अगर नज़दीक हो जाए, ठीक है ना, 25 डिग्री सेंटीमीटर से अगर नज़दीक हो जाए कोई भी वस्तु का लेंथ, तो हमें उस वस्तु का इमेज जो बनेगा वो धुंधला दिखाई देने लगेगा, ठीक है। तो इसीलिए किसी भी वस्तु को स्पष्ट देखने के लिए जो न्यूनतम दूरी होती है वो 25 सेंटीमीटर होता है और अधिकतम दूरी अनंत तक होता है, क्योंकि हम लोग जो है चांद, तारे, ग्रह, ये सब चीज़ को देख सकते हैं, तभी देख सकते हैं जब उनका लाइट हमारे आंखों तक पहुंचता है, ठीक है। चलिए, हम किसी वस्तु को तभी देख पाते हैं जब उस वस्तु का लाइट हमारे आंखों तक पहुंचता है, ठीक है, तो ही जाकर के हम उस वस्तु को देख पाते हैं। चलिए, तो फार जो अधिकतम दूरी होता है वो अनंत होता है और न्यूनतम दूरी होता है वो 25 सेंटीमीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 क्या बोल रहा है? स्वस्थ आँख के लिए दूर बिंदु क्या होता है? तो स्वस्थ आँख के लिए दूर बिंदु जो होता है वो अनंत होता है, क्योंकि अनंत होता है इसीलिए तो हम चांद, तारे, ठीक है ना, सूरज, इन लोगों को देख पाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति का दूर बिंदु स्थित होता है। दूर बिंदु स्थित होता है क्या होता है? 25 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर से कम दूरी पर, अनंत पर, या फिर अनंत से कम दूरी पर, ठीक है ना। तो निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष में क्या होता है कि निकट के वस्तु दिखाई देता है बट दूर की वस्तु दिखाई नहीं देता है, ठीक है। तो इसमें बोल रहा है पीड़ित व्यक्ति का दूर बिंदु स्थित होता है, तो दूर बिंदु अनंत से कम दूरी पर स्थित होता है, ठीक है। क्या होता है? अनंत से कम दूरी पर स्थित होता है। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 क्या है? तो मनुष्य की आंख में रेटिना का क्या कार्य है? मनुष्य की आंख में रेटिना का क्या कार्य है? तो धूल मिट्टी से आंखों की रक्षा करना, या फिर वस्तु का प्रतिबिंब बनाना, अश्रु बहाना, या फिर इनमें से कोई नहीं, ठीक है ना। आंखों में ही अश्रु ग्लैंड जो होता है वो होता है, ठीक है ना। अश्रु ग्लैंड आंखों में ही होता है, जिसके कारण आंसू का निर्माण होता है। आंसू क्या करता है कि आंखों में जो है आंखों को सूखने नहीं देता है, ठीक है। चलिए, और आंखों में क्या अश्रु में क्या होता है एक्चुअल में NaCl का मात्रा उसमें ज़्यादा होता है। चलिए, तो यहाँ पे रेटिना का कार्य क्या है? तो प्रतिबिंब, वस्तु का प्रतिबिंब बनाना, क्लियर है। चलिए, रेटिना कौन कौन सा सेल मिल करके बना होता है? कौन सेल और रॉड सेल, ठीक है। कौन सेल से क्या होता है? तो रंगीन वस्तुओं को दिखाई देता है, ठीक है ना। और रॉड सेल से क्या होता है? तो ब्लैक एंड व्हाइट वस्तु को दिखाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 क्या बोल रहा है? निकट दृष्टि दोष निवारण हेतु किस प्रकार के लेंस का प्रयोग किया जाता है? अवतल लेंस का, उत्तल लेंस का, ए और बी यानी अवतल और उत्तल दोनों, या इनमें से कोई नहीं। तो निकट दृष्टि दोष को सॉल्व करने के लिए क्या किया जाता है? अवतल लेंस का यूज किया जाता है, ठीक है। निकट दृष्टि दोष को सॉल्व करने के लिए अवतल लेंस का यूज किया जाता है, और दूर दृष्टि दोष को सॉल्व करने के लिए उत्तल लेंस का यूज किया जाता है, ठीक है। दूर दृष्टि दोष को सॉल्व करने के लिए उत्तल लेंस का यूज किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन यही है, क्या है कि दूर दृष्टि दोष के लिए किस प्रकार के लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। उत्तल लेंस का प्रयोग इसीलिए किया जाता है क्योंकि उत्तल लेंस क्या करता है? अभिसारित करने का काम करता है, और अवतल लेंस क्या करता है? अपसारित करने का काम करता है, ठीक है। अवतल लेंस क्या करता है कि अपसारित करने का काम करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 क्या है?
तो दूरदृष्टि एवं निकट दृष्टि दोनों दोष होने पर किस प्रकार के लेंस का प्रयोग किया जाता है? ठीक है, अगर किसी वस्तु को दूरदृष्टि और निकट दृष्टि यानी कि जरा दृष्टि दोष हो तो उस सिचुएशन में अवतल एंड उत्तल दोनों लेंस का यूज किया जाता है। ठीक है ना, उस सिचुएशन में क्या होता है कि उसके चश्मा में अवतल एंड उत्तल, ठीक है ना, अवतल एंड उत्तल दोनों लेंस का प्रयोग करके उसका चश्मा को बनाया जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 क्या है? तो एक अवतल लेंस की फोकस दूरी की क्षमता अगर 75 सेंटीमीटर है तो उसकी क्षमता क्या होता है? ठीक है, उसकी क्षमता क्या होता है? तो सिंपल सा उसका क्षमता क्या हो जाएगा, -1.33 डायोप्टर। डायोप्टर से क्या होता है कि लेंस की क्षमता को मापा जाता है। ठीक है, अगर किसी अवतल लेंस का फोकस दूरी का क्षमता यहाँ पे बोल रहा है कि 75 सेंटीमीटर हो, ठीक है, तो उसका क्षमता निकालना, अगर फोकस दूरी यानी F बराबर अगर 75 सेंटीमीटर हो तो क्या निकालना, क्षमता यानी कि उसका पावर निकालना। ठीक है, फॉर्मूला में बैठा देना है तो क्या निकलेगा आंसर, -1.33 डायोप्टर, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 क्या है? मानव नेत्र का भाग है क्या? दृढ़ पटल, आइरिस, पुतली या फिर ये सभी। तो दृष्टि पटल, आइरिस, पुतली तीनों के तीनों मानव नेत्र का भाग है, इसीलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये सभी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13, iris के मध्य वाले भाग छिद्र को कहते हैं। ठीक है ना, मध्य वाले जो छिद्र होता है जिसको अभी डिस्कस किए थे, ठीक है ना, वो उसको क्या कहते हैं? पुतली कहते हैं, दृष्टिपटल, रेटिना या एकक पटल। तो उसको पुतली कहा जाता है। और यही क्या करता है कि प्रकाश को कंट्रोल करता है, लाइट को कंट्रोल करता है। ठीक है, चलिए अगर बात किया जाए कि जो प्यूपल है, पुतली है, इसका कलर जो है वो किसके कारण डिस्कस होता है? तो इसका कलर जो है वो जीन के कारण डिस्कस होता है, माता पिता के जीन जो होता है जो कि क्रोमोसोम में पाया जाता है। ठीक है ना, तो क्रोमोसोम में डीएनए आरएनए के कारण ही क्या होता है कि मम्मी पापा के डीएनए आरएनए के कारण ही इसका कलर का डिसीजन होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 क्या है? कच्छाप द्रव उपस्थित होता है। कच्छाप द्रव जिसको बोले थे, जिस तरह सेल में साइटोप्लाज्म होता है उसी तरह आइस में क्या होता है, कच्छाप द्रव होता है। तो कॉर्निया और नेत्र लेंस के मध्य, नेत्र लेंस और रेटिना के मध्य, कॉर्निया और रेटिना के मध्य, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? नेत्र लेंस और रेटिना के मध्य, राइट। नेत्र लेंस और रेटिना के मध्य क्या होता है? कच्छप द्रव उपस्थित होता है। अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 15, मानव नेत्र में रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब क्या होता है? तो उल्टा होता है परंतु सीधा दिखाई देता है, है ना। उल्टा होता है परंतु सीधा दिखाई देता है। हमारी जो आँख पर जो रेटिना का इमेज बनता है, रेटिना पर जो इमेज बनता है वो उल्टा बनता है, लेकिन ब्रेन जो है उसको सीधा करके पढ़ता है, ठीक है। इसीलिए हमें उस वस्तु का इमेज सीधा दिखाई देता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 क्या बोल रहा है? दृष्टिपटल के सामने उभरे हुए पारदर्शक भाग को कहते हैं, क्या कहते हैं? उभरे हुए पारदर्शक भाग को रेटिना, कॉर्निया, आइरिस या पुतली। तो सिंपल सा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? कॉर्निया कहते हैं, ठीक है। दृष्टि पटल के सामने उभरे हुए पारदर्शक भाग को कॉर्निया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 क्या है कि तेज प्रकाश में पुतली का आकार कैसा हो जाता है? तो सिंपल सा तेज प्रकाश में पुतली का जो आकार होता है वो छोटा होता है, और डिम लाइट में जिसमें तेज प्रकाश ना हो उस समय पुतली का आकार बड़ा हो जाता है, ठीक है, ताकि प्रकाश सही तरीका से इंटर कर सके और हमें कोई भी वस्तु विजिबल हो सके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 क्या है? दूरदृष्टि दोष वाली आंखें साफ साफ देख सकती है। किस वस्तु को? दूरदृष्टि दोष वाले आंखें दूर की वस्तु को साफ साफ देख सकती है, लेकिन निकट की वस्तु को साफ साफ नहीं देख सकती है। वह अगर बात किया जाए निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति जो है वो निकट की वस्तु को सही तरीका से देख सकती है, लेकिन दूर वस्तु को सही तरीका से नहीं देख सकती है। क्लियर। एक क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि मानव नेत्र कितने megapixel का होता है? तो 576 megapixel का होता है मानव नेत्र, राइट। मानव नेत्र जो होता है वो 576 megapixel का होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 क्या है? क्वेश्चन नंबर 19, किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के जिस भाग का पड़ता है वह है। किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के जिस भाग पर पड़ता है वह है क्या? रेटिना, राइट। किसी वस्तु का प्रतिबिंब जो होता है वो रेटिना पर ही बनता है, तो ही जाकर के हम उस वस्तु को देख पाते हैं। क्लियर। चलिए आज के लिए लास्ट क्वेश्चन क्या है कि आंख के लेंस का फोकल लेंथ इनमें से किसके एक्शन से बदलता है? ठीक है, तो सिलियरी मसल के एक्शन से ही क्या होता है, बनता है, राइट। चलिए तो गाइस आप लोग को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है सेशन कैसे लगे, ठीक है, और लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के साथ। Thank you.